Hi everybody, good evening. Welcome to our YouTube channel. This is your PM ma'am. I know it is very late in the night, almost 11 बजने वाले हैं। स्टिल मैंने ये सेशन रखा है जिसमें हम पूरा Information Bulletin को एक बार अच्छे से समझ लें, ताकि जब भी हम नीट का फॉर्म फिल करते हैं तो कोई मिस्टेक ना हो, कुछ चेंजेस हैं अगर अपडेट है तो मैं आपको इस सेशन में बता दूँ, ठीक है। इतना बड़ा Information Bulletin अकेले पढ़ना में मन भी नहीं लगता और पढ़ भी नहीं पाते हो, इससे बेटर क्या है कि मैं पढ़ा दूँ, है ना। तो एक बार आपको ब्रीफ में बता दूँगी कि क्या-क्या चीज़ें जो है Information Bulletin में हमारी लिखी हुई हैं। अगर सब लोग आ गए हैं बेटा तो जल्दी से सेशन को शेयर कर दो और अपने सभी दोस्तों को बता दो कि मैम लाइव आ चुकी है, मैंने बोला था मैं रात को आऊँगी, ठीक है। तो अब अपन इस बारे में बात करते हैं। सब लोग आ गए क्या? आ गए, आ गए, आ गए, चलो आ जाओ। शेयर कर दिया क्या जल्दी जल्दी से? तो सबसे पहले तो देखो बधाई हो कि आपको NEET 22 का ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ गया है कि 17 जुलाई को एग्ज़ाम होने वाली है, संडे को 2 P M to five twenty P M. Extra जो भी चीज़ें मैं आपको बताती हूँ। अब बेटा शुरू कर देनी पढ़ाई बिल्कुल जम लगा के। अभी तक ऐसा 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 पढ़ रहे थे, अब ऐसा पढ़ना है, ठीक है। पानी पी लूँ, शुरू करते हैं। चलिए, तो national eligibility cum entrance test की ये बात है, ठीक है। हाँ, ये अपना जो हो जाएगा बेटा, है ना, NEET 22 के लिए। तो ये अपना Information Bulletin है, इसका जो PDF है मैं आपको सेंड भी कर दूंगी ज़रा Telegram ग्रुप पे। अब आ जाओ, देखो क्या बता रहा है, तो विजन बता रहा है कि क्या करना चाहती है एनटीए, क्या मिशन है, क्या कोर वैल्यूज़ है, ठीक है। ये कुछ फुल फॉर्म्स यहाँ पे दिए गए हैं। आपको पता है कि नीट ही एग्ज़ाम से A M U, AIIMS, F M C, B M S, B D S, B H M S, JIPMER, इन सब में मिलता है, तो इस सब के फुल फॉर्म्स यहाँ बताएं। अब देखो इस PDF में क्या-क्या चीज़ें लिखी है, ठीक है। इस PDF में लिखा है कि पैटर्न क्या होगा, सिलेबस क्या होगा, ड्यूरेशन क्या होगा, रिजर्वेशन कितना है और क्या फ़ीस है फॉर्म की, और क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, एडमिट कार्ड, बार्ड आइटम, सब कुछ इधर लिखा है, ठीक है। तो चलो अपन एक एक करके आज के सेशन को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो ये लिखा है कि सारे इंस्ट्रक्शन को केयरफुली एक बार आप फॉलो करना और पढ़ लेना, है ना। सबसे पहले तो ये है कि कोई करेक्शन फैसिलिटी नहीं दी जाएगी रजिस्ट्रेशन के बाद किसी भी स्टेज पे, ठीक है। तो अगर करेक्शन फैसिलिटी नहीं है तो आपको फॉर्म सही फिल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दूसरी बात ये कि आप एप्लीकेशन फॉर्म बहुत केयरफुली फिल करना, आप एडिट और मॉडिफाई कर पाओगे इन्फॉर्मेशन हर सेक्शन को सबमिट करने के बाद, लेकिन सबमिट करने के पहले एक बार सबमिट बटन दबा दिया तो फिर गड़बड़ है।
फोटोग्राफ को लेके, सिग्नेचर को लेके, थंब इम्प्रेशंस को लेके पहले इंस्ट्रक्शन पढ़ लेना ताकि गलत अपलोड ना हो। मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी को वेरीफाई करना पड़ेगा ओटीपी की मदद से, तो सब एक ऐसा नंबर तैयार रखना जो आप काफ़ी सालों तक ऑन रखोगे और ऑन है, और एक एक्टिव ईमेल आईडी रखना, ठीक है। ये वाली ऐप आपको डाउनलोड करना है रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे। आपको पेपर का मीडियम जो है इंग्लिश में देना है, हिंदी में देना है, किसमें देना है, बहुत केयरफुली डिसाइड करना है क्योंकि ये बाद में चेंज नहीं होगा, ठीक है। तो ये रहा सबसे पहला पेज जो है Information Bulletin का। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सिक्स अप्रैल से है ना सिक्स मई तक रहेगा, पूरा एक महीने का टाइम दिया गया है, तो अभी जल्दीबाजी अपन को नहीं करनी है, ठीक है। अपन सोच समझ के चीज़ों को फिल करेंगे। बारह तारीख तक फिल कर दोगे तो बढ़िया है, इतना भी लेट मत फील फिल करना कि आपको आपकी सिटी ही नहीं मिले जिसमें आपको एग्जामिनेशन सेंटर चाहिए था। सात के पहले तक फीस भर जानी चाहिए। करेक्शन अभी तो नहीं लिखा है कि करने को देंगे, लेकिन जब अगर करने को देते हैं तो आपको वेबसाइट पे बता दिया जाएगा। फीस क्या है बेटा जनरल वालों की सिक्सटीन हंड्रेड, इन पर्टिकुलर कैटेगरीज की फिफ्टीन हंड्रेड और इन कैटेगरीज की नाइन हंड्रेड। कोई आउटसाइड इंडिया है तो उसकी फॉर्म की फ़ीस है एट्टी फाइव हंड्रेड, ठीक है। अनाउंसमेंट क्या होता है, एग्जामिनेशन की सिटी आपको मिली है कि नहीं, एडमिट कार्ड कब डाउनलोड होगा, ये आपको वेबसाइट पे बता दिया जाएगा। आपकी एग्ज़ाम सेवनटीन्थ जुलाई ट्वेंटी टू को है। एग्ज़ाम में पहले सिर्फ तीन घंटे दिए जाते थे, यानी कि वन एट्टी मिनट एग्ज़ाम में दिया जाता था। अब पूरे तीन घंटे बीस मिनट एग्ज़ाम में दिए जा रहे हैं, मतलब ट्वेंटी मिनट्स एक्स्ट्रा दिए जा रहे हैं, क्योंकि पिछली बार काफ़ी बच्चों का पेपर मिस हो गया था, छूट गया था, टाइम नहीं मैनेज हो पा रहा था। दो से लेके पाँच बीस तक का टाइमिंग है, ओके। बाकी आंसर की वगैरह, रिजल्ट वगैरह सब बाद में होगा। ये ऑफिशियल वेबसाइट्स हैं, ठीक है, इस पर क्लिक करके उन वेबसाइट्स पर चले जाओगे आप, ठीक है। अब आपको क्या करना है, एप्लीकेशन सिर्फ ऑनलाइन मोड में दे सकते हो, ठीक है, अदर किसी फॉर्म में नहीं दे सकते हो। एक ही एप्लीकेशन एक ही कैंडिडेट को स्ट्रिक्टली सबमिट करना है, ठीक है। सारे कैंडिडेट को जो ईमेल एड्रेस और मोबाइल नंबर है ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म में जो दे रहे हैं वो खुद ही के पेरेंट्स और गार्जियन का देना, क्योंकि उसी पे कम्युनिकेशन होगा, ठीक है। फॉर्म भरने के पहले इस Information Bulletin को ध्यान से भरना है। क्या क्या स्टेप होती है मैं आपको पूरी सारी स्टेप्स बताऊंगी कि कैसे आपको ये फॉर्म को फिल करना है। इसकी एक अलग से वीडियो बना के बताऊंगी, इसीलिए बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।
ठीक है, आपको अभी मैं शॉर्ट में बताती हूँ कि आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म इस ही वेबसाइट पे भरना है जहाँ से हमने ये डाउनलोड किया है। आपको एक पासवर्ड बनाना रहेगा और एक सिक्योरिटी क्वेश्चन चूज़ करना रहेगा। ये आप अभी से सोच के रख लेना कि आप अपना पासवर्ड और सिक्योरिटी क्वेश्चन क्या रखोगे। फिर जो आपको एप्लीकेशन फॉर्म वगैरह ये सारी चीज़ें अलॉट हो जाएगी। आपको किन किन चीज़ों की स्कैंड इमेजेस अपलोड करनी रहेगी, तो आपको पासपोर्ट साइज़ फ़ोटोग्राफ की तैयार रखना है, एक पोस्ट कार्ड साइज़ फ़ोटोग्राफ तैयार रखना है, signature left and right hand finger and thumb impression, अगर कैटेगरी को बिलोंग करते हैं तो कैटेगरी का सर्टिफिकेट, अगर सिटीजनशिप सर्टिफिकेट, अगर आप इंडिया के बाहर के हो तो आपको सिटीजनशिप सर्टिफिकेट लगता है, ये रेडी रखना है, और फिजिकली वाला भी एक और सर्टिफिकेट भी रखना है। जैसा आप फोटोग्राफ क्लिक करवाते हो उसके बारे में मैं ये बताना चाहती हूँ कि जो रीसेंट फोटोग्राफ आप लगाओगे वो रीसेंट होना चाहिए, ठीक है। तो ये क्या होना चाहिए बेटा, इन कलर और ब्लैक एंड वाइट चलेगा, कलर भी हो सकता है, ब्लैक एंड वाइट भी हो सकता है, लेकिन 80% फेस उसमें दिखना चाहिए और वो मास्क नहीं होना चाहिए, आईज ईयर्स उसमें क्लियरली दिखना चाहिए और बैकग्राउंड कैसा होना चाहिए, वाइट कलर का बैकग्राउंड होना चाहिए। तो जब भी बच्चा फ़ोटो क्लिक करवाने जाएगा तो देख लेना कि बैकग्राउंड वाइट है कि नहीं है। दूसरी बात, स्कैंड फोटोग्राफ, सिग्नेचर और ये सब जो भी अपलोड होगा ये जेपीजी फॉर्मेट में अपलोड होगा, ठीक है। सारे सर्टिफिकेट बहुत क्लियरली स्कैंड होने चाहिए। सबकी साइज़ दी गई है कि इस साइज़ के ही अपलोड होंगे, ये तो अपन कंप्रेस करके बाद में अपलोड कर देंगे। फ़ोटो क्लिक करते समय ध्यान रखना, ठीक है। हाँ, तो कैसा फ़ोटो लेना है मैं इसके बारे में एक बार अच्छे से बता देती हूँ। ये आपका फ़ोटो होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे आप अपना नाम भी लिखोगे और डेट भी लिखोगे, बाद में कुछ गड़बड़ी ना हो इसके लिए, ठीक है। तो यहाँ पे अपना फ़ोटो होगा फेस का, और यहाँ पे आपको आपका नेम और डेट भी लिखनी है, ठीक है। हाँ, ये सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी है। अब आगे आ जाओ फ़ी पेमेंट से रिलेटेड, तो ये तीन स्टेप में होगी, नेट बैंकिंग के थ्रू, डेबिट कार्ड के थ्रू हो सकती है, ओटीपी आपको रिसीव हो जाएगा, ठीक है। जब एक बार आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर देते हो तो इसका जो कंफर्मेशन पेज की कॉपी ले लेना अपने साथ में कि हाँ मैंने फिल कर दिया है। मैं अलग से वीडियो बना के आपको बता दूंगी कि फॉर्म फिल कैसे करना है। अभी अपन दूसरी चीज़ों के बारे में बात कर लेते हैं बेटा, ठीक है। अब देखो, एक तो ऐप डाउनलोड करने का बोला है, ठीक है, दिस ऐप संडेज ऐप, ठीक है। यहाँ पे टाइम टू टाइम आपको नोटिफिकेशन एनटीए से मिलते रहेगा, ठीक है।
दूसरी चीज़ क्या है बेटा कि तीन स्टेप में आपका जो रहेगा एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट होगा, ठीक है। पहले सारी डिटेल्स, फिर डिटेल्स, फिर फी पेमेंट, सारी चीज़ें, ठीक है। तो अच्छे से एक एक करके सारी चीज़ों को करना है। अभी और क्या क्या है बेटा, हम्म, ये मेन चीज़ें हो गई है। एग्जामिनेशन कैसे होगा, पेन पेपर मोड में होगा। अरे अपलोड तो पासपोर्ट साइज़ ही करना है, पर पोस्ट कार्ड साइज़ के चार से छः रख लेना है अपने पास, फ्यूचर में काम आते हैं, ठीक है। ऐसा बोल रहे हैं कि रेगुलरली नीट की वेबसाइट आपको चेक करते रहना है, वो मैं चेक करके आपको बता दूंगी, ठीक है। अगर आप गलत फ़ोटो अपलोड कर देते हो तो बाद में चेंज नहीं होगा। Candidate geometry box, pencil box, purse, paper, stationery कुछ भी नहीं लेके जाएगा एग्जामिनेशन हॉल में, ठीक है। इन चीज़ों का भी यहाँ पे लिखा है पॉइंट नंबर थ्री पे, ठीक है। फिर क्या आ गया बेटा, चॉइस ऑफ सिटी बता रहे हैं कि क्या क्या चॉइस ऑफ सिटी हो सकती है, ये सारी चीज़ें भी बताएंगे। देखो बेटा ये पिछले साल के फ़ोटोज़ हैं एनटीए के नीट एग्जामिनेशन सेंटर के, ठीक है। फिर ये सारी चीज़ें बताइए कि नीट से ही आपको M B B S, B D S, B A M S, ठीक है, ये सारी चीज़ें रहेगी, मतलब इसी से आपको सारे फॉर्म्स भरने रहेंगे। अब ये कुछ बेटा ऑफिशियल वेबसाइट्स यहाँ पे दी गई है, आयुर्वेदिक, होम्योपैथिक सभी की। देखो सिलेबस दे रखा है इन्होंने, मैं सिलेबस आपको पढ़ के बता दूंगी। अभी अपन टेस्ट के पैटर्न की बात करते हैं जो आपको सबसे ज़्यादा कंफ्यूजिंग लग रहा था कि जो NEET 22 का जो टेस्ट पैटर्न होगा वो दो सेक्शन में होगा, एक होगा सेक्शन ए, एक होगा सेक्शन बी। सेक्शन ए में 35 क्वेश्चंस होंगे, सेक्शन बी में 15 क्वेश्चन होंगे। इसमें से अगर आपको सारे आते हैं तो आप 35 में से 35 कर सकते हो। यहाँ पर आपको 15 में से कोई से 10 क्वेश्चन ही अटेम्प्ट करने हैं। तो जो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस आप कर सकते हो किसी भी सब्जेक्ट में वो 45 है। फिजिक्स में आप 45 मतलब 50 होंगे, इसमें से आपको 45 करना है। केमिस्ट्री में भी 45 करना है, बॉटनी में भी 45 करना है, जूलॉजी में भी 45 करना है, ठीक है। तो ये आपका सभी में सेक्शन ए सेक्शन बी है। तो टोटल मार्क्स कितने हो जाएंगे, वही 720 मार्क्स का पेपर रहेगा, ठीक है। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेंगे। जो भी बच्चा पूछ रहा था कि मैम नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं होगी, तो यहाँ पर लिखा है कि नेगेटिव मार्किंग होगी माइनस वन से। किसी ने पता नहीं कोई व्हाट्सएप पे या इंस्ट-, या Telegram पे मैसेज फॉरवर्ड किया था कि नहीं होगी पर नेगेटिव मार्किंग होगी, तो लोगों की बातों में और बहकावों में अभी मत आओ। अगर आप सही करते हो क्वेश्चन को तो आपको प्लस फोर मिलेगा, आप गलत करते हो तो माइनस वन, और कुछ भी नहीं करते हो तो ज़ीरो मिलेगा, ठीक है। अगर कुछ भी बोनस क्वेश्चन होगा तो वो आंसर मतलब जब भी फाइनल आंसर की आएगी वो बता देंगे, ठीक है।
डन बेटा, सेक्शन ए सेक्शन बी दोनों समझ में आया, दोनों में ही नेगेटिव मार्किंग है। अगर आपको बोला है कि दस उस सेक्शन बी में पंद्रह में से दस करना है तो पंद्रह में से दस ही करना। अगर आप पंद्रह में से पंद्रह कर दोगे तो आगे वाले दस कंसिडर हो जाएंगे। बच्चे सोचते हैं हम तूफानी करें, हम सब अटेम्प्ट करके आएंगे, ऐसा नहीं करना है। अब पेन पेपर बेस्ड है, मतलब ऑफलाइन एग्जामिनेशन होगी, ठीक है, जैसे हमेशा होती आई है। बॉल पॉइंट पेन आपको सेंटर पे मिलेगा, उसी से ओएमआर आपको फिल करनी रहेगी, ठीक है। कितने टाइम की एग्ज़ाम होगी? तीन घंटे बीस मिनट की एग्ज़ाम होगी। ये तेरह लैंग्वेजेस में पेपर होगा, इसमें से देख लो कौन सी लैंग्वेज में देना है। इंग्लिश में देते हो तो पेपर में जो क्वेश्चंस लिखे आते हैं वो इंग्लिश में ही आते हैं, पर आप हिंदी में देते हो तो क्वेश्चन पेपर इंग्लिश हिंदी दोनों में आता है, ठीक है। इसीलिए एप्लीकेशन फॉर्म में अच्छे से आपको सब्जेक्ट चूज़ करना है, ठीक है, याद रखना बेटा। नेक्स्ट पे आते हैं अब अपन अब अपन बात कर रहे हैं कि अगर कुछ ट्रांसलेशन में प्रॉब्लम आती है तो इंग्लिश वाले क्वेश्चन को ही फाइनल माना जाएगा, ठीक है बेटा। जिसने भी सेशन को लाइक नहीं करा है सेशन को बिल्कुल लाइक कर दो, है ना। फिर उसके बाद आ जाओ इंग्लिश, ये कहाँ कहाँ पे कौन कौन से एग्जामिनेशन सेंटर पे कौन कौन सी लैंग्वेजेस मिल रही है उसके बारे में इन्होंने बताया है। फिर अब बात करते हैं अपन सिटीज़ से रिलेटेड कि कौन कौन सी सिटी में एग्जामिनेशन सेंटर है, आप अपना देख लो। अगर आप चाहते हो कि आपकी सिटी में ही आपको एग्जामिनेशन सेंटर अलॉट हो तो ट्राई करना कि आने वाले तीन चार दिन में फॉर्म को फिल कर दें, तीन दो दिन रुक के ही फिल करना, ठीक है। दूसरी बात क्या है बेटा, दूसरी बात ये है कि अलॉट करेगा एनटीए ही सिटी का सेंटर है ना, वही उन्हीं को मतलब फाइनल डिसीजन माना जाएगा। अब एलिजिबिलिटी पे आ जाओ कि कौन कौन नीट देने के लिए एलिजिबल है, है ना, कौन कौन नीट देने के लिए एलिजिबल है। तो सेवनटीन ईयर्स की एज जो होती है ना वो कंप्लीट हो जाना चाहिए at the time of the admission, ठीक है, या फिर बिफोर थर्टी फर्स्ट दिसंबर या ऑन थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक एज सत्रह साल की हो जानी चाहिए, तभी एडमिशन मिलेगा, ठीक है। Lower age limit shall be under, है ना, सभी के लिए यही है कि थर्टी वन जो दिसंबर है उसमें आप, उसके पहले या उसमें आपको सत्रह साल का तो होना ही होना है, ठीक है। अपर एज लिमिट के बारे में क्या लिखा है कि अपर एज लिमिट के बारे में लिखा है यहाँ पर कि there should be no upper age limit as decided. तो कोई अपर एज लिमिट नहीं है, इसका मतलब ये समझ में आता है बेटा इससे कि कंपटीशन बढ़ सकती है अगर अपर एज लिमिट नहीं है तो, क्योंकि पुराने लोग भी दे देंगे, है ना। ये अपन ने बात कर ली है। आगे एलिजिबिलिटी की बात करते हैं। यूनियन टेरिटरीज और जम्मू एंड कश्मीर से रिलेटेड बताया कि एलिजिबिलिटी तो है, है ना।
क्या कोटा वगैरह है। अब क्वालिफिकेशंस देखो, अब एक्चुअल में मैं दो वीडियो बनाऊंगी, ठीक है। एक वीडियो तो क्या बनाऊंगी मैं, सुनो, एक वीडियो बनाऊंगी मैं कि एप्लीकेशन फॉर्म को फिल कैसे करना है, ठीक है, तो उसको आप डिटेल में देख लेना, मैं फिल करके आपको एप्लीकेशन फॉर्म बताऊंगी। दूसरा वीडियो मैं बताऊंगी कोड से रिलेटेड, है ना, कि कौन सा कोड आपको लगाना है, है ना, कौन सा कोड आपको लगाना है। जो भी बच्चा अभी क्लास ट्वेल्थ में है, है ना, ट्वेल्थ की एग्ज़ाम देगा, उसको लगाना है कोड वन, ठीक है, कोड वन। दूसरे पे आ जाओ, कोड टू क्या होता है? कोड टू ये होता है कि अगर कोई ऐसा स्टूडेंट है, है ना, जिसने क्या कर रखा है बेटा, ट्वेल्थ कर रखा है या पीसीबी वगैरह से, है ना, और कोई इलेक्टिव सब्जेक्ट्स वगैरह है उससे रिलेटेड है ये, है ना, ये वाला ड्रॉपर वाला नहीं है, ये मैं एक एक करके आपको एक्सप्लेन करूँगी, है ना। तो इंटरमीडिएट प्री डिग्री कोई एग्जामिनेशन चल रही हो उसके थ्री है, कि कोई अभी प्री प्रोफेशनल या प्री मेडिकल एग्जामिनेशन में हाई सेकेंडरी कोड में एक्सप्लेन करूँगी आपको अलग से, है ना। कोड की वीडियो कल अपलोड हो जाएगी, जो बीएससी कर रहा है वो कोड सिक्स लगा देगा, ठीक है, ऐसे करके लगाना है। अगर आप फर्स्ट ईयर में हो, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोटेक्नोलॉजी की कोई डिग्री कर रहे हो तो आप ये लगा दोगे। कोड के लिए मैं वीडियो बना दूंगी बेटा, है ना। अभी अपन पूरा Information Bulletin देख रहे हैं, कोड की वीडियो और फॉर्म कैसे फिल करना है इसकी वीडियो कल आउट होगी, ठीक है। अब आगे आ जाओ, आपके फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी में NEET 22 में एलिजिबिलिटी के लिए, ठीक है। तो आपको पास रहना है फिजिक्स में, केमिस्ट्री में, बायो में, इंग्लिश में इंडिविजुअली, और फिफ्टी परसेंट आपके परसेंटेज भी होने चाहिए, ठीक है, तभी आप एलिजिबल हो NEET 22 के लिए। आगे आ जाओ बेटा, और क्या-क्या बातें करी है इन्होंने, और बातें करी है अब एडमिशन प्रोसीजर से रिलेटेड कि नीट की एग्जामिनेशन से ही आपको all India quota seats, state की seat, universities, deemed universities, private college, central quota pool, AIIMS, JIPMER, सब में आपको नीट से ही मिलने वाला है, ठीक है। ये वाली चीज़ उन्होंने बहुत बार हाईलाइट करी है। अब हर जगह नीट से ही एडमिशन होता है ना, क्योंकि, ठीक है, जिपमेर वगैरह का सब अलग से बताया है कि कैसा क्या रहेगा। एफएमसी के लिए भी आपको यहीं से अप्लाई करना है, एक बार यहाँ पे रिजल्ट आ जाता है उसके बाद, ठीक है। जनरल कैटेगरी जो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन को बिलोंग करती है, ई डब्ल्यू एस को, टेन परसेंट उनका रिजर्वेशन है, ठीक है, टेन परसेंट उनका रिजर्वेशन है। और other backward classes belonging to non creamy layer, उनका twenty seven percent of seats in every course, ये बताइए, ठीक है।
ये चीज़ें बताइए। एससी का रिजर्वेशन 15 परसेंट सीट्स है, एसटी का 7.5 परसेंट है और पर्सन विथ डिसेबिलिटी का 5 परसेंट है। ठीक है, अब ये सारी बातें हैं कि कैटेगरीज से रिलेटेड कि आपको कैसे कैसे अपने सर्टिफिकेट्स रेडी रखने रहेंगे और क्या करना रहेगा। ठीक है, ये डिसेबिलिटी के लिए बेंचमार्क डिसेबिलिटी वाला है। डॉक्यूमेंट अपने तैयार रखना, अगर आप किसी भी कैटेगरी को बिलोंग रख करते हो तो आपको लगेगा ये अभी फॉर्म फिल करते टाइम। ठीक है, तो कीप योर डॉक्यूमेंट्स रेडी खुद के नाम पे। ठीक है, चलो अब आगे की बात करते हैं बेटा। ये सब उसी के बारे में रूल्स हैं। ठीक है, कि किस किस के लिए काउंसलिंग की जा रही है। BSc nursing, AFMC, all India quota, state, Jamia Islamia, JIPMER, है ना, ये सब उसी के लिए है। अब रिजर्वेशन की भी बात मैंने बता दी है। अब और आगे की बात करते हैं अपन की क्या बातें हैं। तो बातें ऐसी हैं, ये भी बता दिया ना कि किस किस के लिए करना है। अब एप्लीकेशन फॉर्म में आपको किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, तो एप्लीकेशन फॉर्म में आपको जो ज़रूरत पड़ेगी वो पड़ेगी latest passport size photograph, post card size, signature, left and right hand thumb impression, ten tenth का सर्टिफिकेट, कैटेगरी का सर्टिफिकेट या पर्सन विथ डिसेबिलिटी का सर्टिफिकेट। अगर आप एनआरआई हो तो आपको पासपोर्ट नंबर भी पता होना चाहिए, और इंडियन नेशनल्स को तो आधार कार्ड या फिर ट्वेल्थ का एडमिट कार्ड, अकाउंट पासबुक, ये सारी चीज़ों का काम चलेगा। सिटीज़न सर्टिफिकेट सिर्फ उन्हीं को चाहिए होता है जो बाहर के होते हैं, है ना, इंडिया के नहीं होते हैं। इंडिया वालों को सिटीज़न सर्टिफिकेट देने की आवश्यकता नहीं होती है। ठीक है, कोड तो मैं कल की उसमें एक्सप्लेन कर ही दूंगी, है ना, बिल्कुल कर दूंगी। जो अभी ट्वेल्थ में उनको वन नंबर का कोड डालना है, ये आपको पता है बहुत अच्छे से। ठीक है, अब रजिस्ट्रेशन की बात करते हैं तो रजिस्ट्रेशन एक एक फॉर्म फिल करके आपको बता ही दूंगी मैं। मोबाइल नंबर, ईमेल एड्रेस, आपका घर का एड्रेस, आपका पिन कोड आपको बहुत बहुत अच्छे से पता होना चाहिए। आपका कुछ आइडेंटिफिकेशन मार्क पता होना चाहिए, date of birth, candidate name, mother name, father name, university, tenth का result should be very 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 much ready. ये होता है स्टेप वन में, है ना, ये सारी जनरल इन्फॉर्मेशन आप स्टेप वन में देते हो। स्टेप टू में आप अपनी कैटेगरी रिलेटेड इन्फॉर्मेशन यहाँ पर देते हो, नेशनैलिटी रिलेटेड कि आपको कौन सी एग्ज़ाम की सिटी चाहिए उसके रिलेटेड, आपको क्वेश्चन पेपर का मीडियम क्या रखना है उससे रिलेटेड, इंग्लिश रखना है, हिंदी रखना है, ये सब रेडी है।
फिर आपका फोटोग्राफ आपको जो लगाना रहेगा, फोटोग्राफ, सिग्नेचर और थंब इम्प्रेशन, ये आपको तीसरे नंबर की स्टेप में लगाना रहेगा। जब ये आप लगा दोगे, है ना, और फ़ी का पेमेंट कर दोगे तो आपका रजिस्ट्रेशन पूरा हो जाएगा। तो तीन पार्ट में आपको क्या करना है, बहुत अच्छे से फिल करना है, ठीक है। ये सारी जो डिटेल्स हैं ये लगेगी बेटा, कैंडिडेट का name, father name, mother name, date of birth, gender, nationality, identity type, identification number, मतलब आधार कार्ड तो आधार कार्ड का नंबर, और ये सारी चीज़ें आप पता करके ही फॉर्म फिल करने के लिए बैठना, अगर कुछ नहीं पता हो तो। आपका एड्रेस क्या है, लोकेलिटी क्या है, सिटी क्या है, टाउन क्या है, country, state, district, pin code, mobile number, email address, alternate दो कॉन्टैक्ट नंबर लगते हैं, ठीक है। ये आपका परमानेंट एड्रेस भी। अब जो भी आप पासवर्ड चूज़ करोगे उससे रिलेटेड आपको क्या करना है बेटा, ठीक है, सुन लो। पासवर्ड अपना एक डायरी लेना, उसमें आप अपना एप्लीकेशन नंबर लिखना, आपने क्या पासवर्ड सेट किया है वो लिख लेना, आपने कौन सा मोबाइल नंबर डाला है वो लिख लेना, ईमेल एड्रेस लिख लेना, और सिक्योरिटी क्वेश्चन का आंसर क्या डाला है ये लिख लेना। बाद में अगर लॉगिन नहीं कर पाते हो तो इन चारों की मदद से ही, ठीक है, आपको ये लॉगिन करने का मौका मिलेगा। अगर आपको ये सारी चीज़ें नहीं पता होगी तो अगर आपका मिस हो जाता है बाद में आईडी पासवर्ड तो आप उसको जनरेट नहीं कर पाओगे, ठीक है। पर्सनल डिटेल्स लगेंगी वही सारी। फिर उसके बाद आपको ये लगेगा ट्वेल्थ में पास हो कि अपीयरिंग हो, है ना, और डायबिटिक हो क्या या नहीं हो। अगर आप गर्ल कैंडिडेट हो तो आप इकलौती लड़की हो अपने पेरेंट्स की क्या, कि भाई बहन भी है, रेसिडेंस क्या है, रिलीजन क्या है, माइनॉरिटी को बिलोंग करते हो या नहीं करते हो, ये सारी चीज़ें। आपकी मोड ऑफ प्रिपरेशन क्या थी, कि आपने कोचिंग ज्वाइन करी थी कि सेल्फ तैयारी करी थी। फिर 51 नंबर का क्वेश्चन आता है कि do you intend to wear customary dress contrary to the dress code while appearing in NEET UG. इसका मतलब ये है कि अगर आप नीट एग्जामिनेशन देने जाते हो तो क्या आप अपनी रिलीजियस ड्रेस पहन कर जाओगे क्या, कि जैसे अगर पगड़ी है या फिर बुरखा है या कुछ भी जो आपका रिलीजन की कोई ड्रेस अगर आप पहन के जा रहे हो तो आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा कि हाँ I intend to wear customary dress. नहीं है नॉर्मल टी शर्ट लोअर पहन के जाओ, मैं तो सजेस्ट करूँगी, ताकि कोई चेकिंग वेकिंग इतनी प्रॉब्लमेटिक वहाँ हो ना, तो नो लिख देना, ठीक है। फिर उसके बाद क्वेश्चन पेपर का मीडियम क्या रहेगा, इंग्लिश रहेगा, हिंदी रहेगा, ठीक है।
और नहीं, इस बार करेक्शन विंडो के बारे में अभी कुछ भी मेंशन नहीं है। वो बोल रहे हैं कि तुम करेक्शन जैसी नौबत ही मत आने देना। एग्ज़ाम सिटी आप तीन चॉइस रख सकते हो, अपनी चार चॉइस रख सकते हो घर के पास जो है। फिर आपको टेंथ का रिज़ल्ट अपने पास रखना है नीट की एग्जामिनेशन जब आप फॉर्म भरोगे तब। पास हो कि नहीं हो, ईयर ऑफ पासिंग क्या है, कौन सी बोर्ड से एग्ज़ाम दी थी, स्कूल का नाम बताओ, स्कूल का एड्रेस, पिन कोड, स्टेट कौन सा, डिस्ट्रिक्ट कौन सा, रिज़ल्ट कैसे आया था आपका, ऑनलाइन था, ऑफलाइन एग्ज़ाम था, सीजीपीए क्या बना, मार्क्स क्या बना, परसेंट क्या बने, रोल नंबर क्या था, स्कूल, सब कुछ पूछेंगे। फिर फॉर इलेवेंथ और इक्विवेलेंट, इलेवेंथ का भी पूछते हैं यहाँ पे, ठीक है, इलेवेंथ का भी पूछते हैं आपके लिए और ट्वेल्थ का भी पूछते हैं। तो इन चीज़ों को ज़रा सा रेडी रखना। कल, कल मैं लाइव आके आपको फॉर्म कैसे फिल करना है मैं ये बता दूंगी, ठीक है। एडिशनल डिटेल्स में कि आपका बर्थ कहाँ हुआ था, स्टेट कौन सा है, डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, पापा की क्या क्वालिफिकेशन है, पापा की ऑक्यूपेशन क्या है, पापा की एनुअल इनकम क्या है, मम्मी की क्वालिफिकेशन क्या है, मम्मी की ऑक्यूपेशन क्या है और मदर की एनुअल इनकम क्या है। गार्जियन का जो भी, अगर आपने पेरेंट्स ना लिख के गार्जियन लिखा है तो गार्जियन का क्या है, ठीक है। कौन कौन से डॉक्यूमेंट अपलोड करने रहेंगे, passport size photo, post card size photo, left and right hand finger and thumb impression, signature, Jammu Kashmir को बिलोंग करते हो तो self declaration certificate, normally category certificate, person with benchmark disability certificate, tenth का सर्टिफिकेट और फॉरेन नेशनल हो तो सिटीजन सर्टिफिकेट। एडमिट कार्ड कब आएगा, तो एडमिट कार्ड जब भी आएगा आप नीट की वेबसाइट से डाउनलोड कर लोगे, उसमें आपको आपका जो एग्ज़ामिनेशन सेंटर है वो पता चल जाएगा, ठीक है। और ये जब भी आएगा मैं आपको इन्फॉर्म करके इसी यूट्यूब चैनल पे बता दूंगी, ठीक है। यहीं से डाउनलोड करना पड़ेगा, है ना, कहीं पोस्ट वोस्ट से घर पे नहीं आता है ये। क्या क्या चीज़ें नहीं लेके जाना है एग्ज़ामिनेशन हॉल में और क्या ड्रेस कोड है, ये तो नीट के पहले ही बताया जाएगा तो ही सही है, है ना। तो ये तो नीट की बात है। अभी हम उन बातों की बात करते हैं जो हमारे फॉर्म भरने में काम आने वाली है, ठीक है। फिर अब क्या क्या चीज़ें हैं कि कैंडिडेट, मतलब जब भी आपका एग्ज़ामिनेशन है वो दो से पाँच बीस तक है, आपको एक बजे वहाँ पर पहुँच जाना है, ये सारी बातें लिखी है। एग्ज़ामिनेशन के दिन क्या क्या ले जाना है, एडमिट कार्ड ले जाना है, passport size photograph, post card size, ये सब। तो एग्ज़ामिनेशन के दिन क्या ले जाना है ये तो एग्ज़ामिनेशन के दो दिन पहले बताऊंगी तो ही तुम्हें याद रहेगा। ये तुम्हारा एग्ज़ामिनेशन दिन का टाइमिंग रहेगा। सत्रह जुलाई को आपको डेढ़ बजे के पहले, मतलब वन थर्टी पे लास्ट एंट्री है एग्ज़ामिनेशन में, वन फिफ्टीन में एग्ज़ामिनेशन हॉल में बैठना है, वन थर्टी से one forty five examination hall में सिग्नेचर हो जाएंगे, टेक्स्ट बुक डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी, इन्विजिलेटर कर देंगी।
और फिर टू से फाइव ट्वेंटी आपका एग्जामिनेशन रहेगा, ठीक है। ये सारी चीज़ें मैं आपको एग्ज़ाम के एक दिन पहले फिर से याद दिला दूँगी, दो दिन पहले, कि क्या लेके जाना है, क्या नहीं लेके जाना है, क्या पहनना है, क्या नहीं पहनना है, ठीक है। चीटिंग नहीं करनी है, ऐसा भी एनटीए ने लिखा है, बिल्कुल भी, ठीक है, ध्यान रखना। ओएमआर फिल करनी रहेगी तो ओएमआर फिल करने की प्रैक्टिस आप लोग ज़रा अच्छे से कर लो। ये तो पोस्ट एग्जामिनेशन की क्या चीज़ें हैं ना, ये पोस्ट एग्जामिनेशन की बात नहीं कर रहे हैं, मेरिट लिस्ट की अभी बात नहीं कर रहे हैं, अभी सिर्फ फॉर्म फिल करने की बात कर रहे हैं। तो कल एक वीडियो बना के मैं आपको बता दूंगी कि फॉर्म फिल कैसे करना है। अब देखो जो रिज़ल्ट आता है, अगर दो बच्चों के सेम मार्क्स होते हैं तो फिर किसका रिज़ल्ट कैसे आता है, तो जिसके सबसे ज़्यादा बायोलॉजी में मार्क्स रहते हैं, ठीक है, उसका जो रैंक होता है वो अच्छा आता है। अगर बायोलॉजी में भी सेम है तो दोनों की केमिस्ट्री में जिसके ज़्यादा है उसकी रैंक अच्छी आएगी। अगर बायोलॉजी केमिस्ट्री दोनों में सेम है तो जिसके फिज़िक्स में ज़्यादा थे उसका सेम आएगा, ठीक है। फिर अगर ये फिज़िक्स केमिस्ट्री बायो तीनों के मार्क्स सेम है तो क्या करेंगे, तो ये करेंगे कि ऐसा बच्चा जिसके नंबर ऑफ इनकरेक्ट आंसर, मतलब नेगेटिव मार्किंग जिसने कम करी है उसको फिर ज़्यादा अच्छी रैंक देंगे। अगर वो भी दोनों का सेम है तो फिर ये देखेंगे कि किसने गलत कम करे हैं बॉटनी जूलॉजी में, किसने कम गलत करे हैं केमिस्ट्री में और किसने कम फिजिक्स में। आखिरी में अगर सब कुछ सेम रहा तो ये देखेंगे कि जो एज में बड़ा होगा ना उसको फिर अच्छी रैंक दी जाएगी। ये पूरा सीक्वेंस रहता है मेरिट डिसाइड करने का हमारे नीट में। फिर B M S, B U M S, B H M S का बताया है कि कैसे करना है। अभी तो तुम एम बी बी एस पे फोकस करो, है ना, अच्छे मार्क्स नहीं आएंगे या नहीं लग रहा तुम्हें ये करना है या आयुष ही करना है तो मैं उसके अलग वीडियो बना दूंगी। सबका अपना अपना इंटरेस्ट होता है बेटा, है ना। अभी तो मैं एम बी बी एस रिलेटेड बता रही हूँ, नीट यू जी, फिर एक बार रिजल्ट आ जाएगा तो मैं आयुष करना है तो मैं आयुष भी बताऊँगी, ठीक है। ठीक है, तो ये सारी बातें मैंने आप लोगों को बता दी है जो भी फॉर्म से रिलेटेड थी। अब ये है कि सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म दिया गया है union territory and Jammu and Kashmir, आपको ये वाला फिल करके अपलोड करना रहेगा, ठीक है। और ये कुछ बेटा नंबर वंबर दिए हैं, ये छोड़ दो अभी, ठीक है। अब देखो अपना सिलेबस की बात करते हैं तो सिलेबस में उन्होंने एक एक करके सभी चैप्टर के नाम लिख दिए हैं। ये फिजिक्स का सिलेबस है, एनसीईआरटी का इंडेक्स खोलोगे तब आपको पता चल जाएगा, ठीक है।
हाँ फिर इधर आ जाओ, ये केमिस्ट्री का सिलेबस है, दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है बेटा केमिस्ट्री का? हाँ मैं सेंड कर दूंगी बेटा Information Bulletin. और सेशन को लाइक कर दो बेटा और अपने दोस्तों को भी दे देना। ये ये हो जाएगा बायो का सिलेबस। अब इसी को इन्होंने डिटेल में लिखा है। अब मैं तुम्हें बताती हूँ कि इस सिलेबस के साथ प्रॉब्लम क्या है। तुम इसको मैच कर जाओगे अपनी एनसीईआरटी में से और टॉपिक ढूंढोगे कि क्या-क्या नहीं लिखे हैं। पर मैं सजेस्ट करूँगी कि ऐसा मत करो और सब कुछ पढ़ के जाओ। क्यों मैम ऐसा क्यों पढ़ के जाएं? तो मैं तुमको एग्जाम्पल बता देती हूँ इस चीज़ का कि देखो स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन इन एनिमल्स पे आ जाओ इधर, ठीक है। यहाँ पे क्या लिखा है, सिर्फ कॉकरोच के बारे में लिखा है, है ना। पिछली बार एग्जाम में अर्थवॉर्म पे क्वेश्चन आया था, ठीक है, है ना। हो जाएगा कि you can start बेटा, है ना। अभी तुम पढ़ना शुरू कर दो अच्छे से। तो अपन को इस सिलेबस के अकॉर्डिंग नहीं, अपन को पूरी एनसीईआरटी तीनों की देख ही लेनी है, है ना। वहाँ पे एग्जाम के बीच में हम नहीं बोलेंगे ऐसा। फिर ये सबकी लिस्ट दी और एग्जामिनेशन सेंटर दी है, ठीक है, कि आपका एग्जामिनेशन सेंटर क्या है। जैसे कि मैं एक एग्जांपल दे के बताती हूँ, जैसे मेरा एग्जामिनेशन सेंटर मैं भरती तो कहाँ पे आता, ठीक है। तो जैसे मैं मध्य प्रदेश में, है ना, ये मेरा मध्य प्रदेश में रहती हूँ, मैं इंदौर में रहती हूँ, तो इंदौर में सेंटर आ रहा है, तो मेरा जो कोड हो जाएगा वो थ्री ज़ीरो ज़ीरो थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो इस हिसाब से आपको कोड एंटर करना रहता है अपनी एग्जामिनेशन सेंटर का। ये पूरी एग्जामिनेशन सेंटर की लिस्ट दी है बेटा कि जितने भी स्टेट्स हैं, जितनी भी सिटीज़ हैं उनके लिए, ठीक है। तो ये मैंने आपको शॉर्ट शॉर्ट में एक बार, अ, वो बता दिया है कि Information Bulletin में है क्या। अब मैं कल आपको पता है क्या करके बताऊंगी, कल मैं आपको बता दूंगी बेटा। जो भी बच्चा ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से फॉर्म फिल करेगा उसको ई डब्ल्यू एस का ये सर्टिफिकेट फिल करके सेंड करना पड़ेगा, ठीक है। और ये फिल करना रहेगा जनरल ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट, यही O B C non creamy layer को ये वाला सर्टिफिकेट, ठीक है। और ये वाला सर्टिफिकेट अगर कौन लगा रहा है, हाँ, तो मतलब यही है कि ये सर्टिफिकेट्स की उन्होंने कॉपीज़ दे रखी है ताकि दिक्कत ना हो। ये जम्मू एंड कश्मीर और यूनियन टेरिटरी, ये डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट है ना। तो कोई भी सर्टिफिकेट चाहिए आपको तो आप ये पीछे से डाउनलोड करके फी-, अ, फिल करके उसको एक अथॉरिटी से साइन करवा सकते हो। अब मेरी बात सुनो, कल के उसमें अपन क्या-क्या करेंगे, कल मैं आपको पूरा, अ, step by step form fill करना सिखा दूंगी, ठीक है।
ये देखो कोड ऑक्यूपेशन के कि अगर जैसे इंजीनियरिंग करी है पापा ने तो ज़ीरो फोर कोड, ठीक है। इनकम है अगर जैसे six point five to eight lakh के बीच में तो कोड नंबर सिक्स, यहाँ से आपको पीछे से कोड लेना है, इसके क्वालिफिकेशन के भी कोड यहीं से लेना है, है ना, ये याद रखना। और ये सारे मैंने आपको बताई दिए। अगर कोई सिंगल गर्ल चाइल्ड है तो उसको बेटा ये वाला, कोई ऐसा बच्चा है क्या जो सिंगल गर्ल चाइल्ड है, एक ही बेटी है बस, वो ये वाला फॉर्म फिल कर सकती है ना, और लगाना रहेगा उसमें फिर। तो ये सारे मैंने आपको फॉर्म वॉर्म बता दिए। अब कल मैं आपको Step by step आपको फॉर्म कैसे फिल करना है वो बताऊंगी, तो कल बिल्कुल टाइम पे आ जाना और Step by step upon form fill करेंगे। ये देखो फोटोग्राफ का, देखो फेस विजिबल होना चाहिए, यहाँ पे कैंडिडेट का नाम होना चाहिए और डेट होना चाहिए फोटोग्राफ लेने की, ठीक है। देख रहे हो बेटा, डेट होनी चाहिए। Left and right hand fingers and thumb impression, ठीक है, ऐसे सिग्नेचर। देखो अभी ये वाली वेबसाइट ओपन होगी तो यहाँ पे अपन को न्यू रजिस्ट्रेशन पे जाना है। जैसे ही न्यू रजिस्ट्रेशन पे जाओगे ये ओपन होगा, तो ये आपको Information Bulletin डाउनलोड हो जाएगा, यहाँ पे एग्जामिनेशन सिटी ओपन हो जाएगी। फिर उसके बाद आपको ये सारी बातें जो लिखी है वो पढ़ना है, फिर इस पे टिक लगाना है, क्लिक here to proceed पे क्लिक करना है, बैकग्राउंड वाइट होना चाहिए, फिर ऐसा फॉर्म निकलेगा, ठीक है। कैंडिडेट का नाम यहाँ लिखना है, फादर नेम यहाँ लिखना है, मदर्स नेम यहाँ लिखना है, डेट ऑफ बर्थ लिखना है, जेंडर लिखना है, नेशनैलिटी लिखना है, आइडेंटिटी टाइप आधार कार्ड जैसे, फिर आधार कार्ड नंबर, एड्रेस लिखना है, लोकेलिटी लिखना है, देश, स्टेट, डिस्ट्रिक्ट, ये ऐसे फिल करना है, पिन कोड, फिर यहाँ पे मोबाइल नंबर, उसको कंफर्म करना, ईमेल आईडी कंफर्म करना, और कोई एक्स्ट्रा कॉन्टैक्ट नंबर हो तो लिख लेना। फिर परमानेंट एड्रेस अगर आपका जहाँ पे आप अभी रह रहे हो वो आपका अगर परमानेंट एड्रेस ही है तो आप इस पर टिक लगा लेना, ठीक है, सेम एज परमानेंट एड्रेस। तो ये सारी चीज़ें अपने आप फिल हो जाएगी। फिर आपको एक पासवर्ड चूज़ करना है, जैसे मैं पासवर्ड चूज़ करूँगी Chintu, C H I N T U, है ना, चिंटू मैंने एक पासवर्ड लिया एट द रेट फिफ्टीन। अब जब आप पासवर्ड लोगे तो आपको क्या ध्यान रखना पड़ेगा कि एक कैपिटल लेटर होना चाहिए, ठीक है, कम से कम आठ से ज़्यादा का ही होना चाहिए पासवर्ड लेटर से, कुछ नंबर उसमें होना चाहिए और कुछ ऐसा सिंबल होना चाहिए। तो आप ऐसा करना कि अपने मम्मी का नाम at the rate date of birth ऐसा कुछ भी पासवर्ड बना लेना, ठीक है।
फिर सिक्योरिटी क्वेश्चन यहाँ पे बहुत सारे आएंगे, उसका जो आंसर लिखा है कॉपी में लिख के रख लेना। और ये जो सिक्योरिटी पिन है इसको यहाँ पे एंटर करके सबमिट पे क्लिक कर देना। फिर ये वाला फॉर्म आ जाएगा बेटा कि आपने रजिस्ट्रेशन डिटेल्स भर दी है। अब अपन को एप्लीकेशन फॉर्म भरना है और फिर फ़ी का पेमेंट करना है, ठीक है। अब आ जाओ कंप्लीट एप्लीकेशन फॉर्म पे। तो अब सारी डिटेल्स यहाँ से देना शुरू करनी पड़ेगी। कॉन्टैक्ट डिटेल में तो आपको मोबाइल नंबर वगैरह देना है, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे क्या क्या चीज़ें हैं देखो मैं बताती हूँ। पर्सनल डिटेल में आपको फिर से नाम बताना है, डेट ऑफ बर्थ बताना है, जेंडर बताना है, क्या आप सिंगल गर्ल चाइल्ड हो अपने पेरेंट की ये बताना है, father name, mother name, nationality, आपने ट्वेल्थ कहाँ से पास करी है, इंदौर से, दिल्ली से, क्या कैटेगरी है आपकी, ठीक है, क्या आप फिजिकली हैंडीकैप्ड है या नहीं है। फिर उसके बाद आपको बताना है कि आप डायबिटिक है कि नहीं, क्या आप अर्बन एरिया में रहते हैं या रूरल एरिया में रहते हैं, फैमिली की इनकम क्या है, क्या आप माइनॉरिटी को बिलोंग करते हैं, आपकी कंट्री कौन सी है, इंडिया, ठीक है। और क्या आप कस्टमरी ड्रेस पहनेंगे, तो हाँ, नहीं तो नहीं। मोड ऑफ प्रिपरेशन क्या था, सेल्फ स्टडी या कोचिंग। फिर सिक्योरिटी पिन एंटर करेंगे, सेव टू नेक्स्ट। फिर आगे आ जाओ इधर। अब आपको आपको आधार कार्ड है तो लिखना हाँ है। फिर उसकी आधार कार्ड की डिटेल देना है आपको, ठीक है। आधार की डिटेल्स, क्या नंबर है आपका, है ना, क्या नाम है, जेंडर क्या है, डेट ऑफ बर्थ क्या है। जब भी आप नेम लिखोगे अपना तो वही लिखना जो आधार कार्ड पे और टेंथ की मार्कशीट पर है। इन पे आपको टिक लिखना रहेगा दो पे आगे पे। फिर ये कंफर्म पे क्लिक करना, सबमिट एंड नेक्स्ट। ये सेंटर डिटेल, ठीक है, नीट की क्वेश्चन पेपर मीडियम, और यहाँ पे आप अपना एग्ज़ाम सेंटर चार सेलेक्ट कर लेना, ठीक है, जो भी आपके घर के सबसे पास में हो। फिर इसको एंटर करके सेव एंड नेक्स्ट। ये मैं कल पूरा फिल करके आपको बताऊंगी, पर मैं इसीलिए चाह रही हूँ कि आपको पता रहे कि आपको क्या-क्या लग रहा है, है ना, ज़रूरी क्या-क्या है। इन चीज़ों को मैंने आपको बता दिया। मैं एक बार ये Information Bulletin जो है आपको सेंड कर देती हूँ। इसका आखिरी में प्रिंट निकलाना मत भूलना, ठीक है। चलो बेटा, है ना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना अगर नहीं करा है तो, ठीक है। हाँ बिल्कुल करेंगे, है ना। मैं कल पूरा फॉर्म फिल करके समझा दूंगी, है ना। मुझे लग रहा है आपको नींद भी आ गई है, बढ़िया, आप सो जाओ।